हाय दोस्तों, एक बार फिर एक नए टॉपिक के साथ हम लोग हाजिर हो गए हैं, ठीक है। और आज का टॉपिक है mobile crane operator. तो ये जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ये हमेशा अपनी TBT यानी टूल बॉक्स टॉक्स में ऐड करना है। ओके, जितने भी पॉइंट है हम लोग आज पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे कि mobile crane operator किस तरह का होना चाहिए और क्या सेफ्टी लेना चाहिए, ठीक है। चलिए चलते हैं, विदाउट टाइम ज़ाया करें हम लोग अपने पॉइंट पे चलते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग अभी अपने पॉइंट की तरफ आ गए हैं। पहला पॉइंट है इंट्रोडक्शन। तो जिस तरह से मैंने आप लोगों को पहले भी बोल दिया है कि मैं पढ़ूंगा नहीं, क्योंकि पढ़ने से ये वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और मैं चाहता हूँ कि जल्द से जल्द ये वीडियो मतलब दो चार मिनट में ख़त्म हो जाए, ठीक है, ताकि आप लोगों के पास, क्योंकि आज के आज के टाइम में लोगों के पास टाइम नहीं है, लेकिन एजुकेशन हासिल करना है आप लोगों को, कुछ नॉलेज लेना है तो आप लोगों को अपना टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं आगे। मैं आगे आगे स्क्रॉल डाउन करते जाता हूँ और आप लोग इसको पढ़ते जाइए, ठीक है। ये सब टूल बॉक्स मीटिंग में क्या बात करना है कि और क्या पॉइंट से बात करना है, ये सब मैं आपको लोगों को बता रहा हूँ। ये टूल बॉक्स मीटिंग का जब सब्जेक्ट ख़त्म हो जाएगा, और बीच बीच में मैं ट्रेनिंग भी डालता हूँ, जिस तरह से आप लोग को पता है कि लाइव ट्रेनिंग डालता हूँ मैं तो, और अलग अलग वीडियो भी डालता हूँ। तो बहरहाल अभी ये जो टूल बॉक्स मीटिंग बीच बीच में मैं डालते रहता हूँ, क्योंकि मेरे जहन में आता है कि भाई हाँ ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसकी बात करना चाहिए, क्योंकि ये mobile crane ऐसी चीज़ है कि यहाँ पर बहुत एक्सीडेंट होता है। लोग जितना भी है mobile crane वगैरह के ऑपरेटर हैं, उनके सर्टिफाइड होना चाहिए, उनके पास लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है, जिसको अरबी में रुखसा बोलते हैं, ठीक है। आ, mobile crane के जो लाइसेंस को वो इंशाइया बोलते हैं, मतलब रुखसा नहीं बोलते। रुखसा है जो रुखसा जो जिसको बोलते हैं वो लाइट लाइसेंस होता है जिसको, उसको रुखसा बोलते हैं। लेकिन अगर mobile crane का जो mobile crane ऑपरेट करता है, अगर उसके पास जो लाइसेंस होता है उसको अरबी में इंशाइया बोलते हैं, ठीक है। तो एनीवे अब अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं और बिना टाइम ज़ाया करें ये सब डिस्कस करना है, ठीक है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, हर एक प्रोजेक्ट में आप लोगों को ये मिलेगा। मतलब mobile crane तो कंपलसरी, बिना mobile crane के कोई काम नहीं होता है, ये तो आप लोगों को पता है। तो इसीलिए मेरे लिए आज ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक रहा। मैंने सोचा कि ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इस पर डिस्कस करना चाहिए और लोगों को बताना चाहिए कि भाई टूल बॉक्स मीटिंग में ये सब पॉइंट टू पॉइंट आप लोग ऐड करिए, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये टॉपिक पसंद आया होगा।
मैं जल्दी जल्दी स्क्रॉल डाउन नीचे नीचे करते जा रहा हूँ, आप लोग पॉज करके भी देख सकते हैं जब अगर, और नहीं समझने का तो कोई मैंने मतलब कोई पॉइंट ही नहीं छोड़ा है, क्योंकि मैंने हिंदी में भी ट्रांसलेट कर दिया है ताकि आप लोग आसानी से समझ सको। जिन लोगों की इंग्लिश थोड़ी बहुत कमज़ोर है, जो क्योंकि प्रैक्टिकल जो है ना बहुत इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है ना। तो ये सब प्रैक्टिकल किया हुआ जो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, ये ऑन साइट प्रैक्टिकल हम लोग ने किया है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं as a safety engineer one of the best consultant में काम करता हूँ और मैं more than I think twenty two हो गया होगा, ट्वेंटी टू ईयर्स से मैं रहता हूँ। तो जस्ट जो भी मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मैं चाहता हूँ कि मेरे से लोग आ, लोगों को हेल्प मिले, ठीक है। चलिए पॉइंट थोड़ा अभी आठ पॉइंट तक पहुँच गए हम लोग। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी भगाता हूँ ताकि टाइम कम से कम छोटी से छोटी वीडियो बन जाए, ठीक है। बाद में आप लोग पॉज कर करके देख लीजिएगा। ये सारा पॉइंट्स आप लोगों को टूल बॉक्स मीटिंग, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं TBT, उसमें ऐड करना है और आप लोगों को अपने एम्प्लॉयज़ को बतानी है, ठीक है। ये आई I mean mean, जो भी रिगर है और mobile crane operator है उससे डिस्कस करना है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आप लोगों को एज ए सेफ्टी ऑफिसर जो है ना उसको चेक करना पड़ा, चेक करना चाहिए सारी चीज़ें, ठीक है। दिमाग में रखिए आप लोग और डिस्कस करिए at the time of tool box meeting में। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हर एक प्रोजेक्ट में आप लोगों को जब भी कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है वहाँ पे mobile crane ज़रूर होगा, बिना mobile crane के काम ही नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने आज अचानक मेरे दिमाग में आया कि चलो आज mobile crane operator के बारे में बात करते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो जा रही है, आप लोग घबराइएगा नहीं। मतलब मैंने सोचा था कि तीन मिनट में ख़त्म कर दूंगा, लेकिन I think ये लंबी मतलब पाँच छः मिनट हो जाएगा। तो आप लोग घबराइए नहीं, क्योंकि अगर आप लोगों को कुछ सीखना है तो टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। ज़िंदगी में कुछ करना है, कुछ बनना है तो आप लोगों को उसके पीछे मेहनत करनी पड़ेगी, जैसा कि आप लोग जानते हैं अच्छी तरह। तो कंसिस्टेंसी है ना बहुत ज़रूरी है अगर आप लोगों को कामयाब होना है तो।
ठीक है ना। मुझे भी देखो ड्यूटी पे से मैं आकर, ऑफिस में से आकर मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो भी मैंने अपना वक्त गुजारा, जो मेरे टाइम पे लोग मुझे कुछ बताते, बताने के लिए तैयार नहीं होते थे, ठीक है ना। तो बहुत टफ होता है साइट पर जाने के, जाकर अपने आप को शो करना कि you know everything. Okay, so I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, और अगर comment करके बताइए कि अच्छी लगी नहीं लगी, ताकि मुझे पता चले। आप लोगों के comment से मुझे एक, आप लोग जस्ट वॉच मत करिए वीडियो को, आप लोग comment भी कीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही है और मैं आगे और नई नई वीडियो के साथ में आप लोगों के साथ जुड़े रहूं, ठीक है ना। जैसे कि लास्ट में मैंने बताया कि भाई मीटिंग होने के बाद ये पॉइंट ज़रूर लिख दिया करो कि भाई मैंने आप ये जो I have verbally and in person read and reviewed the above safety information with all employees assigned to the toolbox talk, we discuss all question, comments and concern, ठीक है ना। ये बाद में लास्ट में सुपरवाइज़र के सिग्नेचर ले लिया करो, सुपरवाइज़र है, इंजीनियर है, जो भी है उसकी, ताकि ये सारे डॉक्यूमेंट आप लोगों के कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को इसी, इसी के साथ क्लोज करते हैं। Thank you very much.